लड़ाई दुयाचार अंठन्न साल को दर्वर अत्याकांडबशी नया फेज मा प्रवेश करश नया राजा ग्यानेंद्र बिरिंद्र जतीको सम्मान र पॉपुलरोने संभबने थिये न उनले ने राजा बिरिंद्र को हत्याक गरेको उनसके को संका ततकालीन युपराज पारस को अभध्र वेवाहर र क्रिया कलाप ले राजा ग्यानेंद्र को पपुलरीटी जनजन घर दे गयो राजा बिरेंद्र को डायरेक्ट पॉलिटिक्स मा अस्तशेप न गरें निती बास्तव में प्रसंचनिय थियो। रा सेनालाई सीधे लड़ायमा न उतारे रा उनले कोई हजार नेपाली को ज्यान जोगैशोगी का थिये। तर राजा ग्यानेंद्र सकती आफनो आत्मालीने र लड़ायको समाधान बार्ता बाटा न बाई आर्मी को बल बाटा गरने पक्षिमा थिये। आर्मी लड़ायमा सीधा उत्तरने बाईपशी इंसाचरकेने र लड़ाय उतकर समपुगने निशित्तियो। So, welcome to the fourth episode of Nepal Civil War Explained, The War Part 2 जहामी द्वेदर अंठन्न सालमा ग्यानेंद्र राजा बाईशागे पची का मुख्ये गटनारू र लड़ायका क्रूशियल पोइंट को बारेमा कुरा गरने साउं। I am Dipesh and this is the Nepali Comment 2008 सालमा ग्यानेंद्र राजाउता माओ दी लड़ाय शुरुवएको 6 बर्स वैशागे गथियो। शुरुका दी नरूमा वंदा उन्यारू यो समयमा संख्यामा देरे अतियार मा देरे र र कंट्रेट्ने सवनी बड़िश्वएका थिये। अतियार र एसकी सिम को लड़ाय लड़न पुलिस तयार थिये नौ। अतियार में स्प्रेशलाइश्ट होये का सस्त्रप्र अरिबल को स्ताप नावन अजय कै मैना बाकी ने थियो। मावधियरू आर्मी संग लड़ाय लड़न सक्छन या सक्दनन भन्ने मा उनेरू शियर्थिये नौन। राजा बिरेंद्रको ब्रिद्ध्युको एक मैना पची मावधियरू नेपाल बंदको गोश्णा गडशन। रा एसला सफल पार्न उनेरू बिविन्न ठावमा अट्यक को प्लान मनोचन। रुकुमको होलेरी पुलिस पोस्ट मा हमलागर्ने प्लान बन्च तर त्यांका पुलिस मावधिका डरले राती अंते बसने कुरा थाबाय बची उनेरू बियाने हमलागर्ने तयरेमा जुटशन। अचानक वयको एस हमलामा मावधियरू बहत तर जाना पुलिस लाई आफनो कंट्रोल मलीन सफल उन्चन। बर्तमान उपराष्ट बती नंद किसोर पुनले इसकाट्टा का वारेमा आफनो किताब रक्तिम पायलामा बिस्तार मलेहिका चन। इयो होलेरी गटना जन्युद्ध के टर्निंग पुइंट बन्चा वन्यरा साहत कसले बनी कल्पना गरीक थियेन। प्रहरी लाई बंदक मनायक समचार आये पसी ततकारीन प्रदानमंत्री गिरिजाब्रसात कोई रालकसर कारले आर्मी लाई साहताक लागी बोलाउँशन। आर्मी को तीन हत्यारले वरीक हेलिकाप्टर होलेरी तर्फ लाग्षा। तर्फ मावदीक गोली बारीक कारेंड ले एवटा हेलिकाप्टर इम्वरेंची लेंडिंग गरना बाद्धे उन्छा। मावबाद्यारू आर्मी लाई चिठी पठावशन। रचिठी में बन्छन। आम्रो तीनियर लाई अटाक गरने कुणे योजना शाहिन। रा एदी आर्मी ले लड़ाय शुरू गरे एशको जिम्यो बार उन्यारू आफियो नेशाव। आर्मी को जवाफ एक तमे अनवठु थियो। उन्यारू अम्लाक लाई नवए आफनो रेगुलर ट्रेनिंग को लाई आएका बतावशन। रा बंदक्मनाएका प्रारियर लाई नचुटाई फरकन्छन। आर्मी को एश जवाफ लाई मावद्यारू आफनो जीतको रूप मा लिन्चन। तरे एशको बास्चविक्ता एक तमे फरक थियो। आर्मी ले सायको बए उन्यार लाई अमलागर न सक्ते। रसायद उन्यार माथी बीजाइपेनी पवनो सक्थे। आर्मी ले एश गट्टा माट खुला संदेश जीदे थियो कि उन्यारू कुनेपेन सरकारको इसारा मवईन तरा आफने तरीकामा चलने वाला थियो। आर्मी लडायमा उत्रन्च वने आफने नितियोनुसार रा राधाको निडियोनुसार। गिर्जाब्रसात कुर्याला जो लामो समय देखी आर्मी लाय लडायमा उतार्न जानते यो गट्टा पचे आफनो सक्ती भूमेको महसुस गर्चन रा एसको एक आप्ता माने राजिनामा दिन्चन। इस पसी प्रदान मंतरी बनिका सेर्वादर देवबाले फरक तरिका अपनाव चन। सेर्वादर देवबाके नित्रित्तोमा महावदियर संगा फेरी बार्ता सुरू उन्च। महावदियरू बार्ता मावनुको एवटाकारड जन्ता र इंटर्नेक्शनल कम्यूनिटीमा उन्यरू लड़ाई नवई समधान खोजरू एका पोजिटिव मैसिज दिन जान्थे। महावदियर बार्ता मा जसर्पनी पुरा उन्वणुकर्णे मावदि सहितको अंतरिम सर्कार समयदान सवा को चुनाव नया समयदान र गड़तंत्र को माग गर्चन। बार्ता गोर्यरेका सरकारी पक्छेला योराम्रशंग था थियो कि समेदान सबा रगड़तंत्र आर्मी को सपट वयेका राजागेंद्र कुनेपनियालत्मा मान्निवला थिये नन। लगवग तीन मैना चलेका बार्ता बिफादूंच र लड़ाय फेरी शुरूंच संकटकाल कोश्णा मानवतिकार र सिविल अधिकार सस्मेंड नौ गरे सम्मा आर्मी लड़ायमा नौत्र ने कंडिशन राख्षा किनकी संकटकाल बिना आर्मी लड़ायमा उत्र दा उनियरको एक्षन माथे मानवतिकार हनननको आरोप लागने निशित थियो आर्मी लड़ायमा उतारने परने बातेतामा शेरवादर द्योबा देसमा संकटकाल को गोश्णा गर्शन आर्मी जो तेसवेला सम्मा इवयनको पीसकिपिंग फोर्स र स्टेरिमुनियल काम मा मात्र इन्व गरेको अमलाको तरंग नेपाल सम्माय पुगन तेरे समय लागेन अमेरिका एस घटना को बदला र एसता घटना फेरी दोहरिन नदीन ग्लोबल टेररिजम को बिरित लड़ायको कोश्णा गर्श सरकार र राजा को लागी यो खुशियो खवर थियो इन्फैक्ट एस घटन उनके निमंत्रडामा शेर्वारदर देवबा वासिंग्टन जान्चन र ततकारिन प्रेजिडेंट जोज डबलो बूसलाई मावदी विरुद्ध लड़ायमा साहेता कलागी अपिल कर्शन अमेरिकाले साहेता सरूप बाइस मिलियन डॉलर र मिल्टरी ट्रेडिंग नेपाल पापठांच विविन्न देशको साहेता मिल देगए पची आर्मी र राजा को सकती अजे बढ़दे जान्च र देशमा अजे कडानियम र इन्चा बढ़दे जान्च शाहेत एई टाइम राजा ग्यानेंद्र ले आफु पूरा पावर मा फर्केने संभावना देखना थालचन उनलाई पावर मा फर्कना मात्र योटा मौक को आविशेक्ता थियो रयो मौका उनको सामू छिटे आयो संकटकाल गोष्टां गरने सेर्वाद देवबागवनी ने वाये पनी निपा देश लाई संसदने बिगठन गर देशन यो त्यादेश पास करेरा राजा ग्यानेंद्र पाटेरू र जनतावीज अजै अलोग प्रिये होदे जान्छन एसको योटे मातर समादान संसदक लाई नया चुनाब थियो तर माव दिवरको निरंतर अमलाले चुनाब गर्र अथवा पूराने संसदलाई फेरी प्रनस्तापना गर्न बर्थियो दुइटे गर्न नसकेका सेरवादर देवबा दुजार शामु आफू नया चुनाब गर्र नसकने कुरा प्रस्थुत गर्चन आफू सक्तीमा फरकन मौका खजिरयेका राजा ग्यानेंद्र सेरवार्द प्रदानमंद्री बर्द वाट निश्कासन कर्चन पन्चायच्थसासन हट्टेको पोईलो पटक न जंता वाट चुन्नेयको संचत्तिओं न प्रदानमंद्री देशको गार जेन कोई सापले रा कुने बनी प्रदर्मंद्री योग गीक नवएकाले उनले सबे सकती आफनो हाथ मलिन छन। यो एकतमे गारो समय थियो किना की दिन मदिन मर निक संक्या बढ़ दे थियो अमान बिये इंसागा गट्टा बनी बढ़ दे थिये देश मा पत्रकार रा न नामनी शान ने थिये न। नेक्स्ट एपिसोड मा आमी लडाईको क्लाइमेक्स को बारे मा कुरा गरे चाओं जुन नता राजा पचले सोची का थिये नता सरकारले रा नता मावादे अरिले नहीं। एदी तपेला यो वीडियो मन पर्यो रा इसमा तपेले के नया फैक्ट रा इंट्रेसिंग कुरा वेटन भाय वने दो लाइक शेर और सब्स्ट्राब दे चैनल कीप लर्निंग और कीप वाचिंग